अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Jawahir reactions. Hope you all are good. मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ, दुआ करती हूँ आप सब लोग भी अपने अपने घरों में खुशबाश, फिटफाट और शाद आबाद हों। अच्छा फ्रेंड्स, सितारा की वीडियो देखी और ज़ाहिर सी बात है आइडिया तो सभी को ही था कि क्या सेलिब्रेशन होने वाली है या क्या सरप्राइज़ है जो कि एक अनाउंस होने वाला है। सबको ही सरप्राइज़ का आइडिया था, यहाँ तक कि, कि चैमगोइयाँ तो बहुत पहले से हो ही रही थी, बहुत सारी चीज़ें तो <laughs> रिश्तों की यहाँ पर चल ही रही थी। फिर चाचा साहब जो है उन्होंने ही आकर पूरा पूरा डिस्क्लोज़ कर दिया था, जिसको Najma बेगम जो है उन्होंने डिनाई किया था कि नहीं जी ऐसी कोई बात नहीं, और अगर ऐसा कुछ होगा तो सितारा बताएंगी या हम लोग बताएंगे। तो उनको खैर सितारा से ही न्यूज़ जो है वो ब्रेक करानी थी, यहाँ पर सरप्राइज़ देना था। तो यहाँ पर सितारा ने हर किसी की इन सब चीज़ों को ऑनर करते हुए यहाँ पर जो भी अपने व्लॉग के थ्रू यहाँ पर एक सरप्राइज़ दिया है, एक न्यूज़ ब्रेक करी है, एक सेलिब्रेशन बताई है, तो उसके लिए हम यही कहेंगे कि बच्चे सबके सांझे होते हैं, बच्चियाँ सबकी प्यारी होती हैं। अल्लाह सब बच्चियों के बच्चों के बहुत अच्छे बहुत नेक प्यारे नसीब करे, सच्चे पक्के जोड़ हों, दिल मिले रहें और रिश्ते जो हैं उनमें मोहब्बतें बरकरार रहें। अच्छा, बहुत एक अच्छा सा सेलिब्रेशन लग रहा था कि अच्छा उन्होंने जिस हद तक भी घर में एक सेटअप हो सकता है उस लिहाज से बहुत एक अच्छा था, सब लोग खुश लग रहे थे, अच्छे तरीके से सारी चीज़ें होती हुई नज़र आ रही थी। अल्लाह आगे भी सब बेहतरी का ही मामला करे। यहाँ पर मेरे दो तीन पॉइंट्स हैं जो कि मैं यहाँ पर शेयर करना चाहूँगी। सबसे पहले तो कि सितारा को ये बात बोली जा रही थी कि आपके जो करीबी रिश्ते हैं उनके साथ आप जितना ज़्यादा इन्वॉल्व होती चली जा रही हैं, जितना ज़्यादा उनको अपने थ्रू प्रमोट कर रही हैं, तो ये चीज़ सही नहीं है, आपके लिए फेवरेबल नहीं है। लेकिन मेरे ख्याल से सितारा जो हैं वो शायद कुछ और चीज़ें हैं जिसकी वजह से वो इन सब चीज़ों को नहीं देखती हैं, और जिसमें मुझे सबसे बड़ी वजह जो है ना वो उनकी माँ ही नज़र आती हैं। और ख़ुद अपनी सितारा का नेचर भी इस तरीके का है कि मेरे ख़्याल से वो जितनी ज़्यादा एक गिविंग नेचर उनकी है कि वो इन सब चीज़ों को छोड़ नहीं सकती हैं। एक जो प्लस पॉइंट मुझे नज़र आया वो ये नज़र आया कि लोग अगर उनके व्लॉग में कुछ लोगों को नहीं देखना चाहते हैं तो सितारा उनको बिल्कुल भी नहीं दिखाती हैं, जिसकी एक ज़िंदा मिसाल जो है नी नज्जो हैं। अच्छा, वैसे नी नज्जो को भी बहुत ज़्यादा मुबारकबाद, अल्लाह सब माँ बाप को अपने बच्चों की खुशियाँ देखना नसीब करे, उनकी तरफ से उनको कभी भी कोई दुख ना मिले। तो नी नज्जो और Farooq भाई को भी बहुत बहुत मुबारक हो। अच्छा, अब यहाँ पर ज़ाहिर सी बात है हमें पता ही है कि सितारा ने एक चीज़ जो कि अच्छी करी वो ये करी कि उन्होंने यहाँ पर जो स्टेटमेंट दिया अपना वो यही दिया कि ये रिश्ता जो है वो सब बड़ों की पसंद से हुआ है, सब लोगों की खुशी से हुआ है, अम्मी के थ्रू ये रिश्ता हुआ है और हमें बेहतर यही लग रहा था रिश्ता, तो इस वजह से ये अम्मी ने ही सारा कुछ अरेंज किया है। और अम्मी और जो बच्ची के जो पेरेंट्स हैं या बच्चे लड़के के जो पेरेंट्स हैं उन सब की मर्ज़ी से, उन बड़ों की खुशी से ये सब हुआ है। तो ये चीज़ एक अच्छी लगी क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से Najma जो ने बताया कि जी सितारा ने मुझे खुशखबरी दी, सितारा की वजह से मेरी ज़िंदगी में खुशी आई है या अम्मी की वजह से आई है, तो मेरा ख्याल है सितारा को अब मज़ीद अपने ऊपर ये सारे रिश्तों के बोझ जो है ना उस तरीके से नहीं लेने चाहिए कि कुछ अच्छा बुरा हो तो कल को यही बात बोली जाए कि जी ये रिश्ता जो है वो सितारा ने कराया है। तो माँ अपने ऊपर ले रही हैं, वहाँ तक की बात सही है कि नानियाँ दादियाँ जो हैं वो इन सब चीज़ों में पार्ट लेती ही हैं, इंटरफेयर करती हैं, बीच में ये सारे रिश्ते कराती ही हैं, तो वहाँ तक की बात तो ठीक ही है। लेकिन सितारा के ऊपर मज़ीद मेरे ख़्याल से इन सब चीज़ों का बोझ डालना या सितारा को खुद अपने ऊपर लेना, वो चीज़ मेरे ख़्याल से सितारा के लिए ही लॉन्ग टर्म में अच्छी नहीं है।
वो जो अपने थ्रू ये यहाँ पर बहुत सारे रिश्ते, बहुत सारे नए जो कैरेक्टर्स हैं वो इंट्रोड्यूस करा रही है। कैरेक्टर्स तो वही पुराने हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनको आप अपने थ्रू प्रमोट कर रहे होते हैं और जबकि आपने उन्हीं रिश्तों से इतनी ज़्यादा आपने डस भी खाई होती है, लेकिन <laughs> उसके बावजूद भी आप जब ये सब कुछ कर रहे होते हैं तो हम क्या ही कर सकते हैं। बस अल्लाह बेहतरी का ही मामला करे, यही कहेंगे कि बहुत सारी चीज़ों में मैं देखती हूँ कि सितारा थोड़ी सी तो अवेयर हो ही होंगी इस पूरे टाइम पीरियड में। उन्होंने कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपको रिश्तों के हवाले से पता होती हैं, लेकिन वक्त गुजरने के साथ आपके एक्सपीरियंसेस जो है ना, जो आप हासिल करते हैं, उसके बाद जो चेहरों पर से नकाब उठते हैं तो उसके बाद आप अवेयर हो ही जाते हैं। आप मिलना मिलाना नहीं छोड़ सकते हैं, आप रिश्तों से हंड्रेड परसेंट कट ऑफ नहीं हो सकते हैं, लेकिन आप मोहतात हो जाते हैं। तो अब सितारा किस हद तक मोहतात हुई हैं ये तो अब उनको ही बेहतर पता होगा, हम क्या ही बोले। लेकिन एक चीज़ जो मुझे यहाँ पर थोड़ी सी अजीब सी लगी वो यही लगी कि यहाँ पर सितारा की वालदा ने अगर बेटे की खुशी में, जैसे हमने देखा ही था कि उन्होंने सुलह करा दी है डीडी की और Najma की, Farooq की, इन सब की करा दी है, तो यहाँ पर वो रिश्ते जब हमें नहीं नज़र आए हैं तो हम यहाँ पर सोचते हैं कि इसका मतलब कि आप कुछ लोग हैं जिनके ऊपर आप अपना इन्फोर्स नहीं कर सकते हैं, यानी कि सितारा के ऊपर या डीडी के ऊपर तो हमने देखा है कि नानी का इन्फ्लुएंस है, अम्मी का इन्फ्लुएंस है, लेकिन नी नज्जो के ऊपर किसी का इन्फ्लुएंस नहीं है। या Farooq भाई जो हैं उनका तो हमें पता ही है कि वो कितने जो हैं <laughs> वो उनका अपना इन्फ्लुएंस है। नी नज्जो जो हैं वो मेरे ख्याल से हर चीज़ पर ही होल्ड उनका है। और चाचू जो अब यहाँ पर आ गए हैं तो उनकी मर्ज़ी नहीं होगी कि डीडी जो हैं या Babar जो है उनकी फैमिली यहाँ पर आए, तो इस वजह से हमें अब मतलब बहुत सारी चीज़ें ना वाज़ेह नज़र आ रही होती हैं, देखकर थोड़ा सा अफसोस होता है क्योंकि हमने देखा कि बहुत सारे रिश्ते जो हैं उनके दरमियान जब सुलह हुई सितारा की, ये बात सुनने में आई कि जी नदीम भाई से सुलह करा दी है और रुबीना से सुलह करा दी है, डीडी और Najma की सुलह करा दी है, डीडी ने वीडियोस प्राइवेट कर दी हैं, इस टाइप की चीज़ें हम देख ही रहे थे। फिर Najma और इन लोगों ने तो खैर बहुत टाइम बाद ही प्राइवेट करी, लेकिन यहाँ पर जब हम ये फ़र्क देखते हैं कि जहाँ पर ये बात होती है कि जी इन दी एंड रिश्तेदार हैं, रिश्ते हैं, ख़ानदान हैं, हम मिल ही जाएंगे, खुशी गमी के मौके पर सब साथ से मिलकर बैठेंगे ही, लेकिन फिर भी कुछ रिश्ते जो हैं वो मिसिंग नज़र आ रहे होते हैं। तो यहाँ पर पता चलता है कि वो जो होता है कि एक ख़ानदान है, मिल ही जाएंगे, बहन भाइयों को छोड़ नहीं सकते हैं, तो वो भी सिर्फ अपने ज़ाती मफाद तक ही यहाँ पर वो मिलना मिलाना होता है, उससे आगे कुछ नहीं होता है। क्योंकि ये जो एक इवेंट था ये बहुत ज़्यादा क्लियर एक चीज़ पिक्चर क्लियर थी कि सितारा की बातें कितनी यहाँ पर चलती हैं या सितारा की अम्मी का भी कितना होल्ड है, ये सब हमने यहाँ पर देख लिया। क्योंकि अगर वो च-, अ, उनका होल्ड होता तो यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि डीडी Babar और उनकी फैमिली यहाँ पर होती, ऐसा नहीं हो सकता था कि वो लोग यहाँ पर ना होते। क्योंकि यही तो वो खुशी गमी के मौके होते हैं ना जिनके बारे में बोला जाता है कि रूठे मना लिए जाते हैं और सब मिलकर बैठते हैं, सब अच्छा अच्छा हो जाता है। ये नी नज्जो ही के मुँह के अल्फाज थे कि जी हम लोग तो एक ही ख़ानदान हैं, हम मिल लेंगे, हमारी तो सुलह हो जाएगी और सपोर्टर्स के मुँह में क्या रह जाएगा। तो मेरे ख्याल से सपोर्टर्स के मुँह में तो बहुत सारी बातें आ गई हैं कि अगर आप लोग की सुलह थी, आपके घर की खुशी थी, तो यहाँ पर बहुत सारे लोग मिसिंग क्यों थे? चाचू के जो भाई हैं वो यहाँ पर क्यों मिसिंग थे, उनसे क्यों नहीं सुलह हुई है? डीडी Babar से जो बज़ाहिर दिखाया गया था कि जी सुलह हो गई है, वो यहाँ पर क्यों मिसिंग थे?
आखिर क्या वजह है? और यहीं पर ही सितारा के लिए भी एक छोटी सी सजेशन है कि वो अगर कुछ लोगों के इन्फ्लुएंस में आकर अपने रिश्ते ख़राब कर रही हैं या किसी को खुश करने के लिए किसी को निराश कर रही हैं, तो ये ये सब मुझे ऐसा लगता है कि इन दी लॉन्ग टर्म जो है ना उनके अपने लिए ही सही नहीं है। क्योंकि अगर कोई लोग आपके साथ मुखलिस हैं तो वो आपसे कभी भी ये नहीं चाहेंगे कि आप उनकी वजह से किसी से मिलें, किसी से ना मिलें, वो आपको आपकी खुशी में खुश रहने देंगे। अब यहाँ पर अगर सितारा का घर यूज़ हुआ है तो वो सिर्फ जस्ट ये नज़र आ रहा था कि वो जगह, वो प्लेटफॉर्म सिर्फ यूज़ हुआ है, वहाँ पर सितारा की अपनी कोई मर्ज़ी नहीं। क्योंकि जिस जिस तरह सितारा अपनी हर खुशी में, अपनी हर बात में डीडी Babar इन लोग की फैमिली को इन्वॉल्व करती हैं, बुलाती हैं, तो यहाँ पर उन लोगों का मिसिंग होना ना थोड़ा अजीब सा लगा। क्योंकि Najma का जिस तरीके से जब उन्होंने अपने बहन भाइयों से सुलह करी थी, सलमान से मिली थी, तो वहाँ पर वो यही जस्टिफिकेशन देती थी कि मेरे बहन भाई हैं और मैं कब तक उनसे नाराज़ रह सकती हूँ, मिलना ही होता है, रिश्ते हैं, आप कब तक रूठे रह सकते हैं। तो यहाँ मुझे ये चीज़ लगी कि जो जिन रिश्तों को सितारा अपना भाई बोलती हैं, जिनके लिए वो हमेशा से बोलती हैं कि ये रिश्ते मेरे साथ खड़े रहे हैं, तो उनसे सितारा को क्यों दूर किया जा रहा है, उनसे क्यों सितारा को कट ऑफ किया जा रहा है, ये बात जो है ना ये बहुत ही ज़्यादा एक अजीब सी है। खैर जनाब, इनके रिश्ते यही जाने, हम तो जस्ट अपनी जो चीज़ देख रहे होते हैं, ऑब्ज़र्व कर रहे होते हैं, उसके मुताबिक यहाँ पर अपनी थोड़ी सी राय का इजहार कर देते हैं, थोड़ी सी सजेशन दे देते हैं, इससे ज़्यादा और हम क्या ही बोलें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो एंड करते हैं। खुश रहें, आबाद रहें, सदा हंसते मुस्कुराते रहें। एक ही ज़िंदगी है, उसे आसान बनाएं, अपने लिए भी दूसरों के लिए भी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।